हेलो, नौ बज गए हैं और आ गए हैं आपके आशु भैया लेके अपनी वो रैपिड फायर मस्ती एक्सप्रेस, जिसमें हम करने वाले हैं क्या, हम करने वाले हैं बहुत सारे वर्ड्स। और यहाँ दिख रहा है आपको क्लैट की 2024 की एक डेडलाइन। आपको पता है कि क्लैट का एग्जाम बस अब आने ही वाला है और अब आपके पास बचे हैं सिर्फ अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, ये चार महीने, और इसमें आपको अपनी करनी है vocabulary को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग। तो उसके लिए ये सेशन तो आपको करना है अटेंड, लेकिन उसके साथ साथ ही आपको लेना है ये बैच भी, जो कि है हसल बैच, जिसमें आप जाके जुड़ सकते हैं हमारे साथ और कोड लगा सकते हैं वाई सेवन वन थ्री। उसी के साथ साथ आपके लिए एम एच सी ई टी और सी यू टी के लिए भी हमारे दो बैचेस हैं, जो कि हैं थ्री इयर्स और एल एल बी के लिए टाइटन बैच और विक्ट्री बैच, जो आप जाके ले सकते हैं। कोड रहेगा वही जो कि है वाई सेवन वन थ्री। आइए, तो पहला वर्ड जो आपके सामने मैं लेके आया हूं वो है इम्प्लेकेबल। प्लेकेबल का मतलब क्या होता है? जो कोई एक ऐसी चीज जिसको आप शांत करें, काम करें। तो इम्प्लेकेबल क्या हो जाएगा? So implacable would be the word जिसका मतलब प्लेकेट इज टू सूद और im is a negative word, इसका मतलब जिसको आप शांत ना कर पाए, जिसको आप शांत ना कर पाए, something that can not be soothed, something can not be change, unappeasable और इनएक्सोरेबल, उसको हम बोलते हैं क्या? उसको हम बोलते हैं इम्प्लेकेबल। इम्प्लेकेबल का मतलब होता है जिसको आप शांत ना कर सकें, जिसको आप बिल्कुल भी अपीज, बिल्कुल ना, बिल्कुल कहते हैं कि मना ना पाए, जिसको मनाना बहुत मुश्किल हो, उसको बोलते हैं हम इम्प्लेकेबल। अगला वर्ड हम देखते हैं। अगला वर्ड जो आपके सामने आ रहा है is idolatry. As the name suggest, idolatry क्या होता है? आइडोलेट्री होता है जिसको आप बहुत ज्यादा मानते हो, जिसको आप वर्शिप करते हो, उसको हम बोलते हैं आइडोलेट्री, जैसे कि आइडल्स। तो इसके लिए हम क्या यूज कर सकते हैं? आइडल्स। इसका मतलब क्या होता है? Something worship of idols, excessive admiration. So some people exhibit idolatry towards celebrity. वो कहते हैं ना, उनको उन, अपना भगवान मानते हैं उनको, तो उनको हम बोलते हैं क्या? आइडोलेट्रीज। अगला देखते हैं, अगला वर्ड क्या है? सर्ली। नाउ सर्ली का मतलब क्या होता है? What is surly? Surly को आप याद कर सकते हो, somebody who is negative, somebody who is sulky. मतलब बेसिकली आप किसकी बात कर रहे हो यहाँ पे? आप एक जब कॉलोनी में क्रिकेट खेलते हो तो वहां पर एक हमेशा वो ग्रम्पी से एक, आ, एक अंकल होते हैं ना, जिनको हर चीज से प्रॉब्लम होती है। वो कहते हैं अरे भाई ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, क्यों खेल रहे हो, यहाँ मत खेलो, यहाँ बॉल आ जाएगी, मैं फेंक दूंगा, मैं दूंगा नहीं। So that surly is somebody who is bad tempered, unfriendly, grumpy, मतलब एक ऐसा इंसान जिसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता हो और हर समय वो इरिटेटेड ही रहता हो, उसको बोलते हैं सर्ली। और जब कभी आप टीचर्स को दुखी कर देते हो ना, तो टीचर्स कैसे करते हैं, इरिटेट होके बैड टेम्पर्ड में गुस्से में चले जाते हैं, तो उसको बोलते हैं हम सर्ली। अगला वर्ड है इंडोलेंट, ठीक है ना। तो उसमें गाना है ना वो जो हम हमेशा बोलता हूँ मैं, लेजी लम्हे, तो लेजी लम्हे इज इंडोलेंट लम्हे, तो something that is dull, something that is lazy, lassitude, lethargic, उसको बोलते हैं हम इंडोलेंट लम्हे। अगला वर्ड देखते हैं इज बिसीज। बिसीज का मतलब होता है जब आप किसी को सराउंड कर लो, ठीक है, अब भागने से कोई फायदा नहीं है, पुलिस ने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है, तो there is no you know point in running. Why? Because police has besieged you. तो पुलिस ने आपको सराउंड कर लिया है, ब्लॉक कर लिया है। The king march to besiege the enemy fort, उसने उसको घेराबंदी करने के लिए आगे मार्च कर दी। That's called besiege. अगला वर्ड इज इम्यूटेबल। इम्यूटेबल क्या होता है? Something that means that can not change. Mutation का मतलब क्या होता है? म्यूटेशन का मतलब होता है something that can change, and immutable का मतलब हो जाएगा something that can not change, unchanging, unyielding, inexorable, implacable, something that can't be change. जब कुछ ऐसी चीज जो बदल नहीं सकती, that's called immutable. Next is dilettante. Dilettante is what is something that is a skill for self, जो आप अपने लिए सीख रहे हो। जैसे a person who does a skill for delight, a hobby as an amateur, मतलब जो बिगनर हो, कोई ऐसी चीज जो आप अपने मनोरंजन के लिए करते हो, अपने हॉबी के लिए करते हो, उसको हम बोलते हैं दिलेतांते। ठीक है, तो that's a person, so that's why it's a noun, it's called amateurish. Next word is iniquity. Iniquity is somebody that is unequal, मतलब कोई एक ऐसा बिहेवियर जो कि इमोरल हो, ठीक है, so morally incorrect, so immoral behaviour, crime, unjust, sinful, wickedness, इसको हम बोलते हैं इनिक्विटी। इनिक्विटी और इनिमिकेबल, ठीक है, तो काइंड ऑफ सिमिलर वर्ड्स हैं। या इनिमिकल था ना, उन जो वर्ड बनाया था जस्ट लाइक एन एनिमी, तो दैट इज इनिक्विटी। इनिक्विटी मतलब जहां पर इक्वालिटी ही ना हो, और जहां इक्वालिटी ना हो वहां पर क्या होता है, इमोरल बिहेवियर्स होते हैं। अगला वर्ड है dither. Dither is an indecisive behaviour, excited state of agitation, act nervously, undecided and uncertain. Dither जो होता है, जो कोई आप कंफ्यूज से हो, when you are not you know in that particular zone, when you are undecided, uncertain हो आप किसी चीज को लेके, उसको बोलते हैं हम डिथर। नेक्स्ट वर्ड आपके लिए इज एब्सकॉन्ड। एब्सकॉन्ड होता है बिना बताए गायब हो जाना। तो जैसे एम्प्लॉयज होते हैं ना, वो अपने बॉस को बताए बिना गायब हो जाएं और कल से ऑफिस ना आए, तो उसको क्या बोलते हैं, you are absconding. You are absconding मतलब to escape, run away when you are just get missed और you are missing without the knowledge of anybody, that's called abscond. तो करते करते ये आज के हमारे सारे वर्ड्स हो गए। ये हैं वो सारे बैच जो आप ले सकते हैं और जुड़ सकते हैं मेरे साथ, जो आपको पढ़ाएगा इंग्लिश और क्रिटिकल रीजनिंग और कोशिश करेगा कि आपका जो सपना है एक एनएलयू में जाने का या किसी भी बेहतरीन कॉलेज में जाके पढ़ने का, वो हो जाए पूरा, राइट। सो इसी के साथ सेशन को यहीं करते हैं समाप्त। Thank you so much, good night, शुभ रात्रि, शब्बा खैर, फिर मिलेंगे बहुत जल्द, ठीक है। तो आजकल के नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।